Welcome back to my channel friends, कैसे हैं आप सब। आजकल लोग टीवी सीरियल्स देखने से ज़्यादा रियलिटी शो देखना पसंद कर रहे हैं, इसलिए मेकर्स लोगों की पसंद को अच्छी तरह समझ गए हैं, इसलिए एक से एक बढ़कर एक रियलिटी शो टीवी पर डालते रहते हैं। फिर चाहे वो बिग बॉस हो, रोडीज हो, खतरों के खिलाड़ी हो या स्प्लिट्सविला हो, लोग इन शोज़ को देखना बहुत पसंद कर रहे हैं। कलर्स टीवी का सबसे बड़ा controversial reality show Bigg Boss, जिसके नए सीज़न का इंतज़ार फैंस बहुत ही बेसब्री से कर रहे हैं। हम आपको बता दें कि बिग बॉस का नया सीज़न यानी कि Big Boss 17 जल्द ही टीवी पर देखने को मिलने वाला है, जिसके लिए मेकर्स ने तैयारियां बहुत ही ज़ोरों शोर से शुरू कर दी हैं। तो कौन-कौन से हैं वो सेलिब्रिटीज़ जो कि हमें इस दफ़ा Big Boss 17 में नज़र आने वाले हैं, बताएंगे आपको इस वीडियो में। तो आपने वीडियो को पूरा ज़रूर देखना है और स्किप बिल्कुल नहीं करना। और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो showbiz Dhamaka को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। आज हम आपको बताने वाले हैं इन सेलिब्रिटीज़ के नाम जिनको बिग बॉस के मेकर्स ने Big Boss 17 के लिए अप्रोच कर लिया है और कुछ सेलिब्रिटीज़ ने तो कॉन्ट्रैक्ट साइन भी कर लिया है। बिग बॉस की सबसे पहली कंफर्म्ड कंटेस्टेंट ऐश्वर्या शर्मा है। ऐश्वर्या शर्मा ने जब से खतरों के खिलाड़ी सीज़न 13 में हिस्सा लिया है, फैंस इन्हें इन अब हर जगह देखने के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हैं और फैंस की ही डिमांड पर इन्हें Big Boss 17 के लिए अप्रोच कर लिया गया है। और जैसा कि आप में से ज़्यादातर लोगों ने देखा होगा कि ख़तरों के खिलाड़ी के पिछले वीक के एपिसोड में खुद बिग बॉस ने ऐश्वर्या को Big Boss 17 के लिए बुलाया है और ऐश्वर्या Big Boss 17 के घर में अपना रियल साइड दिखाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। आपको बता दें कि ऐश्वर्या इससे पहले स्टार प्लस का रियलिटी शो स्मार्ट जोड़ी में अपने हस्बैंड नील भट्ट के साथ नज़र आ चुकी हैं। इसके अलावा आपने ऐश्वर्या को और बहुत से इंडियन टीवी सीरियल्स में भी देखा होगा। अगला नाम है दिव्यंका त्रिपाठी का। दिव्यंका जिन्होंने टीवी पर काम करके अपनी एक अलग पहचान बनाई है और एक लंबे अरसे के बाद दिव्यंका एक बार फिर से फैंस के सामने अपनी रियल साइड रखने के लिए आ रही हैं। दिव्यंका को Big Boss 17 के लिए अप्रोच कर लिया है और अब दिव्यंका भी बिग बॉस में आने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। याद रहे कि दिव्यंका ने काफ़ी हिट सीरियल्स में अपनी अदाकारी के जलवे दिखाए हैं, जिनमें से एक है मोहब्बतें और एक है बनूं मैं तेरी दुल्हन जैसे सीरियल्स शामिल हैं। इसके अलावा दिव्यंका के रियलिटी शोज़ में भी नज़र आ चुकी हैं। मनीषा रानी, 26 साल की बिहारी क्वीन। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं मनीषा रानी की। पहले तो लोग मनीषा को सोशल मीडिया स्टार के तौर पर जानते थे, लेकिन अब जब से मनीषा ने बिग बॉस OTT 2 में एंट्री की है और टॉप 3 फाइनलिस्ट में इनका नाम रहा है और इन्होंने बिग बॉस के घर में अपने बिहारी अंदाज में लोगों का दिल जीत लिया है और अब इनके फैंस की डिमांड पर इन्हें मेकर्स एक बार फिर से Big Boss 17 के लिए अप्रोच कर रहे हैं। और मनीषा ने भी अपने एक इंटरव्यू में बताया कि अगर मुझे मौका मिला तो मैं Big Boss 17 में ज़रूर जाऊंगी। फैसल शेख उर्फ फैजू, Social media star mister Faizu ने छोटे पर्दे पर से अब बड़े पर्दे पर अपना कदम रख लिया है। इससे पहले मिस्टर फैजू इंडिया का डांस रियलिटी शो झलक दिखलाजा में भी नज़र आ चुके हैं। और साथ ही साथ आपको बताते चलें कि कलर्स का स्टंट बेस्ड रियलिटी शो खतरों के खिलाड़ी सीज़न 12 में भी अपनी दोस्त जन्नत ज़ुबैर के साथ मिस्टर फैजू ने हिस्सा लिया था। अब मिस्टर फैजू की अपनी एक अलग पहचान बन चुकी है। इनके बहुत से फैंस हैं जो कि इन्हें बहुत पसंद करते हैं। मेकर्स ने इनकी फ़ैन फॉलोइंग देखते हुए इन्हें Big Boss 17 के लिए अप्रोच कर लिया है। अभिषेक मल्हान ओ टी टी टू के रनर अप रह चुके अभिषेक मल्हान की रियल साइड को इनके फैंस ने बहुत ज़्यादा पसंद किया था, क्योंकि बिग बॉस के घर में अभिषेक ने अपना बहुत ही स्ट्रॉन्ग साइड दिखाया था। भले ही अभिषेक ट्रॉफी ना जीत सके हों, लेकिन उन्होंने करोड़ों लोगों का दिल ज़रूर जीत लिया है और लोग अब डिमांड कर रहे हैं कि मेकर्स इन्हें Big Boss 17 में एक बार फिर से लेकर आएं। बिग बॉस ने लोगों की डिमांड को मानते हुए अभिषेक को एक बार फिर से अप्रोच कर लिया है और अभिषेक ने भी अपनी मां डिम्पल मल्हान के व्लॉग में क्लियर कर दिया कि अगर इन्हें दोबारा मौका मिलेगा तो वो Big Boss 17 में ज़रूर जाएंगे। मोहसिन खान, छोटे पर्दे के हैंडसम हंक मोहसिन खान ने लोगों को अपना दीवाना बनाया हुआ है। मोहसिन खान को देखने के लिए इनके फैंस काफ़ी बेताब हुए हैं। मोहसिन के पॉपुलैरिटी को देखते हुए मेकर्स ने इन्हें अपने शो के लिए अप्रोच कर लिया है। यूँ तो मोहसिन की चर्चा पिछले कई सीजन से होती चली आ रही है कि वो बिग बॉस के शो में ज़रूर पार्टिसिपेट करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं अपने प्रोजेक्ट्स में बिजी रहने की वजह से मोहसिन पार्टिसिपेट नहीं कर पाए। लेकिन हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान मोहसिन से पूछा गया कि आप बिग बॉस में पार्टिसिपेट करने वाले हैं, तो मोहसिन ने इनडायरेक्टली लोगों को ये बता दिया कि वो इस बार Big Boss 17 में ज़रूर नज़र आएंगे। Jiya Shankar, Bigg Boss O T T two की एक्स कंटेस्टेंट जिया शंकर, जिन्हें आपने हाल ही में Bigg Boss O T T two के घर में देखा है और अब मेकर्स ने इन्हें Big Boss 17 के लिए भी अप्रोच कर लिया है और खबरों की माने तो जिया शंकर ने कॉन्ट्रैक्ट भी साइन कर दिया है। क्या आप लोग जिया शंकर को Big Boss O T T two में पसंद करते थे और क्या आप इनको Big Boss 17 में देखने के लिए एक्साइटेड हैं? तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। शोएब इब्राहिम, ससुराल सिमर का में प्रेम भारद्वाज का किरदार निभाकर घर घर में फेमस हुए एक्टर शोएब इब्राहिम ने कई टीवी सीरियल्स में काम किया है। इसके अलावा शोएब कई म्यूज़िक एल्बम में भी नज़र आ चुके हैं और आजकल शोएब इब्राहिम सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहते हैं। यूट्यूब पर अपने व्लॉग्स की वजह से शोएब हमेशा लाइमलाइट में रहते हैं और सोशल मीडिया पर इनके करोड़ों फैंस भी हैं। इनकी पॉपुलैरिटी देखते हुए मेकर्स ने इनको शो के लिए अप्रोच कर लिया है और शोएब ने अपने एक इंटरव्यू में इस बात का ऐलान भी किया कि अगर मुझे मौका मिले तो मैं बिग बॉस के घर में ज़रूर जाऊंगा। सो व्यूवर्स, इन तमाम कंटेस्टेंट्स में से आपका फेवरेट कौन है और किसको आप Big Boss 17 के घर में देखने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं? कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसी तरह की और नई नई अपडेट्स हासिल करने के लिए हमारे चैनल showbiz Dhamaka को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें।